आज का इतिहास 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की मौत तमिलनाडु के श्री पेरम्बदूर में आत्मघाती हमले में हो गई।
नमस्कार, Sarvdharam Sangam में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ सत्येंद्र भाटी। पांच राज्यों के चुनाव की कहानी खत्म हो चुकी है, रिजल्ट भी आ चुका है। कहीं खूब जश्न मनाया जा रहा है, मनाया गया है, तो कहीं पर गम भी है। हर राज्य की कहानी अलग है, कहीं कोई जीता है तो कहीं कोई हारा है। कहीं ऐसा भी हुआ है कि एक जगह हारे हैं तो दूसरी जगह जीत दर्ज की है। यही वजह है कि अगर एक नजर में पांचों राज्यों के रिजल्ट को देखें तो सवाल यही खड़ा होता है कि कौन जीता है और कौन हारा है, किसके सिर बना है जीत का ताज और कौन है इस हार का जिम्मेवार। और इसी पर पेश है हमारा आज का खास कार्यक्रम, Aapki Soch Aapka Najariya. हालांकि आप पहले ही तमाम परिणामों को देख चुके होंगे, लेकिन आइए एक बार फिर आपको उन नतीजों से रूबरू कराते हैं जिन्होंने भारतीय राजनीति में एक नया मोड़ ला दिया है। एक बार फिर से गौर से देखिए इन नतीजों को कि किस तरह से राजनीति में नया मोड़ आया है। अगर हम बात करें बीजेपी की, असम की छियासी में से उनसठ यहां पर सीट है। साथ साथ पश्चिम बंगाल में टीएमसी के पास में दो सौ ग्यारह सीट मिली है, लेफ्ट और कांग्रेस को चौरासी है, बीजेपी को तीन है और अन्य लोगों को चार सीटें मिली हैं। तमिलनाडु में एआईडीएमके के पास एक सौ चौंतीस हैं, डीएमके के पास नवासी हैं, कांग्रेस के पास आठ और अन्य के पास एक सीट वहां पर है। केरल में लेफ्ट फ्रंट के पास पिचासी, यूडीएफ कांग्रेस गठबंधन है इनका सैंतालीस, बीजेपी एक, अन्य सात हैं वहां पर। और पुडुचेरी की अगर हम बात करें तो कांग्रेस और डीएमके के पास सत्रह हैं और एआईएनआरसी के पास आठ हैं, एआईएनडीएमके के पास चार सीट वहां पर हैं। असम में बात करें तो बीजेपी के पास छियासी सीट हैं, कांग्रेस के पास छब्बीस हैं, एआईडी यूडीएफ के पास तेरह हैं, अन्य के पास एक है। कुल मिलाकर ये वो नतीजे हैं जिनको भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा फायदा हुआ है, क्योंकि आमतौर पर अगर हम बात करें इन तमाम राज्यों में तो बीजेपी का अब तक कोई वर्चस्व नहीं था। पूरी तरह से नॉर्थ इंडिया की पार्टी कहा जाता था भारतीय जनता पार्टी को, लेकिन जिस तरह से असम के अंदर सरकार बना रही है भारतीय जनता पार्टी, ये एक बड़ी कामयाबी है। तो रिजल्ट आपने देखा और उन्हें पहले से कंपेयर भी कर लिया कि आखिरकार क्या कुछ परिवर्तन हुआ है। इस पूरी पिक्चर में जो एक चीज कॉमन है वो ये है कि कांग्रेस के ग्राफ का गिरना, जो कि लोकसभा चुनाव से शुरू हुआ था और वो अब भी लगातार जारी है। हालाँकि बिहार की कहानी थोड़ी जुदा है और इन नतीजों में दूसरी कॉमन बात यह है कि बीजेपी ने जो लय लोकसभा में पकड़ी थी वो लगभग अभी भी बनी हुई है, हालाँकि उसकी रफ्तार में कुछ कमी जरूर आई है। अब आपके दिमाग में बिहार और दिल्ली की बात जरूर आ रही होगी और इस बार भी बंगाल और तमिलनाडु का ख्याल भी जरूर रहा होगा, जो कि चर्चा का विषय है। और इस कार्यक्रम के दौरान हम इसी बिंदु पर चर्चा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या है भारतीय राजनीति में इन नतीजों के मायने। और इस अति गंभीर चर्चा के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मुकेश वाजपेयी साथ हमारे साथ मौजूद है, कांग्रेस पार्टी की तरफ से अनुज आत्रे साहब हमारे साथ मौजूद हैं और साथ ही साथ वरिष्ठ पत्रकार पुष्प रंजन साहब हमारे साथ इस चर्चा में मौजूद है। तो चलिए अपने सभी खास मेहमानों के साथ हम बातचीत का सिलसिला शुरू करें, लेकिन उससे पहले देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट।
पाँच राज्यों के चुनावी परिणामों से कई हैरतअंगेज नतीजे निकले हैं। इस जनादेश के लिहाज से बीजेपी जहाँ पहली बार सच्चे अर्थों में अखिल भारतीय पार्टी बन गई है, वहीं कांग्रेस अपना अखिल भारतीय दर्जा खोने के करीब खड़ी हो गई है। देश के चुनावी इतिहास में पहली बार असम में भाजपा का भगवा लहराया है। ये परिणाम बीजेपी को दिल्ली और बिहार से मिली हार की हताशा को भूलने का सबब भी बनेंगे। वहीं पीएम मोदी के बाकी बचे कार्यकाल में आर्थिक एजेंडे को दृढ़तापूर्वक लागू करने का मनोबल भी जनता ने दे ही दिया है।
इन पाँचों राज्यों के मतदाताओं का हृदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी पर अपने विश्वास में बढ़ोतरी की है।
असम में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनना वो कई लोगों के लिए वैसा ही आश्चर्य है जैसा कि जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी सरकार में हिस्सेदार है।
पचास साल के खूनी राजनीतिक संघर्ष के बाद कांग्रेस ने वाम मोर्चे के साथ पश्चिम बंगाल में जो गलबहियाँ डाली थी, वो दोनों के गले में कस गई है और ममता राज्य में एक बार फिर दमदार बहुमत के साथ वापस आ गई है। केरल का राजनीतिक मिजाज पुराना है, कभी एलडीएफ तो कभी यूडीएफ। लेकिन इस बार बीजेपी ने अपनी सांगठनिक ताकत प्रदेश में बढ़ाई है और खाता भी खुल गया। वहीं तमिलनाडु में अम्मा ने पहली बार प्रदेश के राजनीतिक इतिहास को बदल डाला। अम्मा की ममता का हाथ तमिलनाडु में फिर जनता के सिर होगा। केंद्र शासित राज्य पुडुचेरी में कांग्रेस जीत से थोड़ा संतोष कर सकती है, लेकिन इन पाँच राज्यों के चुनाव परिणाम केंद्र की राजनीति में भी अपना थोड़ा असर डालेंगे। जयललिता का तमिलनाडु में फिर सत्तारूढ़ होना, पश्चिम बंगाल में ममता की वापसी बीजेपी के लिए जीएसटी के मद्देनजर मुस्कुराने का सबब बन सकती है। ममता पहले ही वायदा कर चुकी है कि अब वो राज्यों का विकास न रोकते हुए जीएसटी का समर्थन करेंगी और जयललिता का जीएसटी पर अब तक ढुलमुल रवैया केवल चुनावी नजरिए से ही था। इधर असम तो जीएसटी के लिए बीजेपी की झोली में आ ही गिरा है, यानी फिलहाल राज्यसभा में बीजेपी के लिए भले ही अंक गणित न बदला हो, लेकिन ममता और जयललिता से वो मदद की उम्मीदें संजो सकती है। इस चुनाव का दूसरा जो राजनीतिक अर्थ है वो कांग्रेस के लिए काफी दुखदाई है, क्योंकि कांग्रेस ने इन चुनावों में अपने दो राज्यों की सत्ता गंवा दी है। अब कर्नाटक को छोड़ दे तो वो देश में केवल पर्वतीय परिधि के छोटे राज्यों वाली पार्टी बनकर सिमट गई है। राष्ट्रीय स्तर पर इस जनादेश के बुनियादी बदलाव से मोदी का वही नारा चरितार्थ होता दिख रहा है जिसमें उन्होंने कांग्रेस मुक्त भारत की बात की थी। अब कांग्रेस के लिए जीवन मरण का प्रश्न है। सबसे बड़ी विडंबना यह है कि वो क्षेत्रीय दल बन नहीं सकती और राष्ट्रीय पार्टी की जमीन उसके पैरों से लगातार खिसकती जा रही है। ऐसे में क्या देश वाकई कांग्रेस मुक्त भारत की तरफ कदम बढ़ा रहा है, या ये सिर्फ महज वो दौर है जिस दौर में कांग्रेस को अपनी कमियों को दूर करने का मौका दिया जा रहा है, क्योंकि 2019 अभी दूर है। अंत में एक और जो बड़ा सवाल है वो ये कि बीजेपी भी बहुत ज्यादा खुश नहीं है, क्योंकि जीत उसे सिर्फ वहाँ मिल रही है जहाँ सीधे-सीधे मुकाबला कांग्रेस से है। क्षेत्रीय पार्टी के सामने बीजेपी अब भी बेबस है, बात चाहे दिल्ली की हो या बिहार की। बेबसी साफ झलक रही है। Bureau report.
असम में वाकई ही बीजेपी के लिए एक बड़ी जीत है, लेकिन चिंता का विषय भी बना हुआ है। और असम में जीत वो भी पहली बार, तो क्या समझा जाए इन पांच राज्यों के नतीजों से जो रास्ता निकलता है वो आखिर जाता कहां है? ये एक बड़ा सवाल है। और यहां सवाल सिर्फ यही नहीं है, बल्कि सवाल और भी कई खड़े हो गए हैं। क्या वाकई कम होता जा रहा है कांग्रेस का वर्चस्व, या फिर ये नतीजे खोल रहे हैं तीसरे मोर्चे के लिए कोई नया रास्ता? तो चलिए शुरू करते हैं अपने सभी खास मेहमानों के साथ बातचीत का सिलसिला। सबसे पहले मुकेश वाजपेयी साहब, आपके साथ पास आना चाहूंगा। असम में आप लोग सरकार बना चुके हैं, वाकई ही बड़ी बात है।
बिल्कुल, असम में अभी तक आप देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ नॉर्थ की पार्टी बोला जाता था। आज आप देखेंगे कश्मीर से लेके केरल तक हमारी प्रेजेंस हो चुकी है।
जी।
इधर आप नॉर्थ ईस्ट में देखेंगे आसाम से लेके गुजरात तक हमारी प्रेजेंस हो चुकी है, हमारी सरकार बन चुकी है। आने वाले टाइम में जो एक हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी ने और मोदी जी ने एक आह्वान देश की जनता को किया था कि कांग्रेस भुक्त भारत, तो देखिए हम कोई करने वाले नहीं हैं। देश की जनता खुद चाहती है कि भारत से कांग्रेस जो भ्रष्टाचार की एक पर्यायवाची बन गया था, ये इसका भारत से जाना निश्चित करना चाहती है। आप देखेंगे 2014 के बाद से लगातार कांग्रेस की जो हालत हुई है, आज वो पूरे देश के 7% जो आबादी है उसमें शासन कर रही है। और भारतीय जनता पार्टी को अगर आप देखेंगे तो 2014 के बाद से आज तक 43% आबादी के ऊपर शासन कर रही है। ये हमारा बताता है कि हमारी नीतियां, हमारे नेता और हमारी नीयत, तीनों में जनता को विश्वास है। दूसरे
जीत किसकी है? अमित शाह की जीत है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जीत है, किसकी जीत है?
देखिए देखिए कोई भी जीत या कोई भी हार किसी एक आदमी से ना तो होती है, ना एक आदमी के को आप उसका जिम्मेवार ठहरा सकते हैं, चाहे वो जीत हो, चाहे अभी आपने देखा मोदी जी ने क्या बोला, ये सारी जीत जो है आसाम में हमारे को मिली है, ये वहाँ के कार्यकर्ताओं की मेहनत, आज की नहीं, काफी टाइम से वहाँ के कार्यकर्ता मेहनत करते आ रहे हैं और जितने भी हमारे वहाँ पे नेता रहे हैं उन सबकी एकजुटता का नतीजा है, मतलब सबका मिला जुला प्रयास है। आप कभी भी इस चीज को देखेंगे, चाहे वो कोई हार हो या जीत हो, उसमें पूरा स्टेट लेवल की यूनिट से लेके सेंट्रल लेवल की यूनिट तक और वहां के कार्यकर्ता सबका योगदान रहता है।
योगदान रहता है। अनुज आत्रे साहब, वाकई आप भी बेचैन होंगे जिस तरह से सवाल उठाए हैं मुकेश वाजपेयी ने उनका जवाब देने के लिए। लेकिन सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगा, ये हार किसकी है? राहुल गांधी की हार है, सोनिया गांधी की हार है, किसकी हार है?
देखिए, इसमें कोई भी पार्टी होती है, कोई भी संगठन होता है, सबकी सामूहिक रूप से जिम्मेदारी होती है, सामूहिक रूप से जीत होती है, सामूहिक रूप से हार होती है। नेताओं की भी हार होती है, कार्यकर्ताओं की भी हार होती है। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ फैक्टर्स भी रहते हैं जिनको बैठ करके बाद में अभी उन पर सोचा जाएगा, उन पर विचार विमर्श किया जाएगा कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। निश्चित तौर पे हार हुई है, उसमें कोई कोई दो राय नहीं है, हमें जीतना चाहिए था, हम हार रहे हैं। पर ऐसा नहीं है कि जैसा कि ये भारतीय जनता पार्टी के लोग दावा कर रहे हैं और वायदा कर रहे हैं कि बहुत खुशी मना रहे हैं। शायद आपको मैं एक आंकड़ा दे दूं, आप लोग भी हैरान होंगे कि भारतीय जनता पार्टी विश्व की एकमात्र ऐसी पार्टी बन गई, अभी पीछे कुछ आया था कि एक साथ ये चुनाव लड़े हैं और 500 से ज़्यादा सीटों पे अपनी जमानत जब्त कराई है इन्होंने, इसी चुनाव में, पाँच प्रदेशों के चुनाव में। आप आंकड़े उठा के देख लीजिएगा। तो बहुत ज़्यादा खुशी होने के लिए इनके पास नहीं है, ठीक है, ये एक प्रदेश जीते हैं। अगर ये एक प्रदेश जीते हैं तो इन पाँचों चुनाव के भी उठा करके अगर हम आंकड़े देख लें तो हम जीते हैं एक सीटों पर, ये जीते हैं केवल पैंसठ सीटों पर। तो ये कोई बहुत ज़्यादा इसमें ए, कोई ए, आसमान की तरफ़ इनको देख करके और ऊपर वाले से डर के बोलना चाहिए।
हम्म।
समय सबके साथ आता है, जो जीतता है वो हारता भी है, जो हारता है वो जीतता भी है, एक चक्र है। ऐसा नहीं है कांग्रेस इससे पहले कभी हारी नहीं है। हमारी पार्टी सतहत्तर से लेकर के और उसके बाद पचानवे में भी हमारी यही लगाए गए थे, कयास लगाए गए थे कि कांग्रेस खत्म हो गई है, अब कोई कांग्रेस में लीडरशिप नहीं बची है, वापस नहीं आएगी, ऐसा नहीं होगा। उस समय भी तमाम इस तरह की अटकलें लगाई गई थी, पर आपने देखा हो किस प्रकार से उसके बाद हमारा जो है वापसी हुई, जोरदार तरीके से वापसी हुई, केंद्र में वापसी हुई, राज्यों में वापसी हुई, और ठीक है ये एक चक्र है।
हम्म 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 हम्म। जी। वो आपकी वापसी, लेकिन लेकिन अनुज अत्रे साहब दरअसल हाँ बिल्कुल आपकी वापसी हुई हाँ।
अगर हम आसाम में हारे हैं, सुनिए मेरी बात, अभी हम इस समय सिर्फ़ एक प्रदेश आ रहे हैं, देखा जाए तो हम आसाम हारे हैं भारतीय जनता पार्टी से, बाकी हमारी जो है बंगाल में हमारी कहीं सरकार नहीं थी, हमारी तमिलनाडु में हमारी सरकार नहीं थी, पौंडीचेरी में हम वापस रिटेन किए, केरल में हमारा चलता रहता है, एक बार हमारी आती है, एक बार उनकी आती है।
हाँ। हम्म।
तो एक आसाम ज़रूर है, और आसाम में अगर हम आ रहे हैं तो आसाम में हमारी पंद्रह वर्षों से सरकार थी, तीन साल तीन चुनाव वहाँ की जनता ने हमारी पार्टी को जिताए हैं, हमारी पार्टी पे उन्होंने भरोसा रखा है, हमारी पार्टी के काम को सराहा है। अगर इस बार हारे हैं तो कहीं ना कहीं एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर भी चलता है, हमें उस चीज़ को भी ध्यान रखना चाहिए।
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये आपका चिंतन का विषय है।
एक चुनाव हारने के बाद ये इस तरह से ऐसा नहीं हमें उड़ा देना चाहिए।
कांग्रेस पार्टी इस बात में चिंतन चिंता करेगी, कांग्रेस पार्टी इस बारे में सोचेगी कि आखिरकार वजह क्या रही, क्या क्या नहीं रही। लेकिन यहाँ पर दरअसल मेरा सवाल अनुज अत्रे साहब इसलिए ये उठ गया था, बीजेपी का आपने जिक्र किया तो खैर इनका वोट परसेंटेज बढ़ा है, इस बात को आप भी मानते हैं, क्योंकि आपका कांग्रेस पार्टी का तो लंबे समय से सरकारें रही हैं, अगर मैं नॉर्थ ईस्ट की बात करूं, और वहां पर आपका वोट परसेंटेज भी रहा है। लेकिन दरअसल मेरा जो जवाब था, आपने जो उसका सवाल जो था मेरा वो ये था कि ये हार किसकी है, जीत किसकी है, क्योंकि बड़ा सवाल यह है कि जब दिल्ली में अभी उपचुनाव हुए हाल ही में, उसके जो नतीजे आए तो अजय माकन साहब ने कह दिया था कि ये राहुल गांधी जी की जीत है। तो अगर जीत होती है तो एक नेता के ऊपर सेहरा बांधा जाता है। दूसरी बात जिम्मेदारी की बात होती है। जब पहली बार अगर मैं बात करूं, जब उनचास दिन की केजरीवाल ने सरकार चलाई थी, उस दौरान जो कांग्रेस की हार हुई थी, तो जेपी अग्रवाल दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष थे, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था कि ठीक है मैं इस हार की जिम्मेदारी लेता हूं। तो मैं सिर्फ इसलिए आपसे जानना चाह रहा हूं, आखिरकार जब जीत के लिए राहुल गांधी है तो हार के लिए कौन है?
देखिए, केवल ये एक राहुल जी के ऊपर ही अप्लाई होता है क्या? ये एक परंपरा है। आपकी अगर पार्टी ये दिल्ली में अगर हम चार सीटें जीते, कि निकाय, स्थानीय निकाय के चुनाव थे, नगर निगम के चुनाव थे, जीते, ये प्रदेश अध्यक्ष ने एक बढ़ावा, उन्होंने बड़प्पन दिखाते हुए अपना जीत का श्रेय उनको बोल दिया कि जी आप निश्चित तौर पे पार्टी की नीति पार्टी के चेहरे पे जीतते हैं, हम हारे हैं। अब भारतीय जनता पार्टी इतनी ज्यादा 500 सीटों पे इन्होंने जमानत जब्त कराई, किसके चेहरे पे ये जमानत जब्त कराई इन्होंने, किसकी वजह से हारे? ये केवल कांग्रेस के ऊपर ही क्यों प्रश्न उठ रहा है?
नहीं, कांग्रेस कांग्रेस के अनुज अत्रे साहब, अनुज अत्रे साहब, मेरा मेरा सवाल कांग्रेस से नहीं है, मेरा सवाल सिर्फ यह है क्योंकि अजय माकन इस शब्द को बोल रहे थे तो उसी का मैं सिर्फ़ आपसे जवाब चाह रहा था।
क्या इनके इन यही यही बात इन्हीं के ऊपर ही ऐसा नहीं होता है कि एक आप एक आदमी को जो टारगेट बनाया जाए। नहीं, ये तो ठीक है, शब्द बोल दिए, उसमें कोई ऐसा नहीं है कि शब्द बोल दिए, ये शब्द बोल दिए तो ठीक है, जाकर के वो मिले भी थे नेताओं से, हम कहीं जीतते भी है तो कहीं हारते भी हैं, ये तो सभी पार्टियों के साथ होता है।
खैर खैर मैं समझ, चलिए आपने, ठीक है ठीक है।
तो क्या केवल केवल एक राहुल जी के पीछे क्यों मेरे को समझ नहीं आता कि सब लोग टारगेट लेकर के करते हैं? अन्य दलों के लोग, अन्य दलों के नेता नहीं है क्या? उनके नहीं हार हुई, उनके जमानतें जब्त नहीं हुई, पाँच सौ सीटों पर उनकी जमानत जब्त हुई, हमसे आधी सीटों पर।
अरे नहीं, अनुज अत्रे साहब, अनुज अत्रे साहब, मेरा टारगेट राहुल गांधी के ऊपर नहीं है, क्योंकि ना ही तो मुझे राजनीति में आना है, ना ही मुझे राज्यसभा जाना है, और ना ही मेरी कोई पार्टी है जो मैं राहुल गांधी को टारगेट करूँगा।
नहीं नहीं, मैं जवाब दे देता हूँ इसका।
मैं बात कर, मैं आपकी
उसके लिए मुकेश
मुझे
बात नहीं कर रहा हूँ,
वाजपेयी, उसके
राजनीति मुझे
ये फैलाया जा रहा है, मैं
लिए मुकेश
राजनीति भी करनी
उस चीज को बात कर रहा
वाजपेयी कोशिश करेंगे।
है।
हूँ कि ये बड़ी दुख की बात होती है।
खैर मैं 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 लौटूँगा, लेकिन यहाँ पर पुष्प रंजन जी आपसे जरा समझना चाहूँगा, जिस तरह से नतीजे सामने आए, ये तो फैक्ट है कि बीजेपी का वोट परसेंटेज बढ़ा है, लेकिन बड़ी बात यहाँ पर यह है, मुकेश वाजपेयी ने एक सवाल उठाया कि कांग्रेस मुक्त भारत जिसका जिक्र मोदी जी कर रहे थे वो सामने दिखाई दे रहा है, और इसमें इन्होंने ये कहा कि भ्रष्टाचार का पर्यायवाची कांग्रेस को कहते हैं। अगर मैं भ्रष्टाचार की बात करूं तो हाल ही के दौर में पश्चिम बंगाल में बड़े-बड़े भ्रष्टाचार के मामले सामने आए, शारदा घोटाला सामने आया, टीएमसी के मंत्री और सांसद जेल तक चले गए, हाल ही में वहां पर पुल गिर गया, बड़ा हादसा हो गया, भ्रष्टाचार भी और ये सब सामने आया, उसके बावजूद भी ममता बनर्जी को फिर से वहां की जनता चुनकर आई। तो क्या कहा जाए, क्या भ्रष्टाचार का जो एक दिखावा बीजेपी दिखाना चाह रही है कांग्रेस को कि भ्रष्टाचार की वजह से कांग्रेस का सफाया हो रहा है, जो इनके शब्द हैं, वो क्या जायज है? किस रूप में देखते हैं आप?
बहुत वाजिब सवाल आपने पूछा है। <clears throat> तीन चार चीज़ों पर हमको फोकस थोड़ा करना चाहिए। ये जो पांच जगहों पर चुनाव हुए, चार राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में, इसमें पांच अलग अलग विचारधारा के लोग जीते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
द्रविड़ राजनीति की जयललिता, वहाँ कांग्रेस का पुडुचेरी में, इधर बंगाल में टीएमसी का, बीजेपी का असम में, और फिर अपना इधर लेफ्ट का अपना।
बिल्कुल।
तो आप एक दावा नहीं कर सकते हैं कि सिर्फ आपकी ही फतह हुई है, सब सारी विचारधाराएं हैं उनकी फतह हुई है।
हम्म। हम्म।
भ्रष्टाचार का प्रश्न जो आपने उठाया, ये वाजिब सवाल इसलिए है कि नारदा शारदा घोटाला एक तरफ चल रहा था बंगाल में, जयललिता कुछ महीने पहले ही जेल से निकल के आई थी।
हम्म। बिल्कुल।
अच्छा, उन उन दिनों में तमिलनाडु, पुडुचेरी, उन सब इलाकों का खूब ठीक ठाक दौरा किया था। कोई भी ये भविष्यवाणी करने की स्थिति में नहीं था कि किसकी कौन आ रहा है अभी, मतलब एकदम लग रहा था जैसे नेक टू नेक फाइट है।
हम्म। हम्म।
उस समय बीजेपी के जितने भी तमाम बड़े नेता थे, पूरा आला कमान तमिलनाडु का दौरा दौरा कर रहा था, पुडुचेरी का दौरा कर रहा था, केरल की पर केंद्रित थे आप।
हम्म। हम्म। हम्म।
पुडुचेरी में तमाम तीस सीटों पर बीजेपी के प्रत्याशी लड़ रहे थे।
हम्म।
तमिलनाडु में आपके प्रत्याशी ठीक ठाक संख्या में एक सौ अड़सठ प्रत्याशी लड़ रहे थे, संतानवे प्रत्याशी केरल में लड़ रहे थे।
हाँ।
तमिलनाडु में एक भी सीट आपकी नहीं आई। आप उसी तरह से पुदुचेरी में नहीं आई।
किसकी बीजेपी की?
लेकिन आप कह रहे हैं कि वोट प्रतिशत मेरा बढ़ा है, तो आप चुनाव जीतने के लिए लड़ रहे थे या वोट प्रतिशत बढ़ाने के लिए लड़ रहे थे?
किसकी बीजेपी? हाँ। हाँ।
एक प्रश्न ये है। दूसरा, भ्रष्टाचार इशू इसलिए ये नहीं बन पाया कि अगर ऐसा होता तो तमिलनाडु में आप सबसे ज़्यादा वहाँ पर कर सकते थे।
हाँ।
आपका परफॉर्मेंस, भ्रष्टाचार अगर इशू था तो वहाँ क्यों नहीं मतदाता आपसे आकर्षित हुआ?
हाँ।
बंगाल में क्यों तीन सीटें आपके भ्रष्टाचार, जब भ्रष्टाचार ही नहीं, आप तो पुनर्जागरण, राष्ट्रीय राष्ट्रवाद का पुनर्जागरण कर रहे थे सुभाष चंद्र बोस के नाम पर, लेकिन वो हार गए जो उनके पोते थे चंद्र कुमार बोस।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
वो तो एक तरह से बंगाल का मुझे लग रहा था भाजपा का मुख्यमंत्री चेहरा हो।
कई सारे कई सारे स्टार स्टार कैंडिडेट जो थे, जो क्रिकेटर हो, यही सब यही सब भी हार गए।
जी हाँ, तो चंद्र कुमार बोस तो बाकायदा भाजपा का मुख्यमंत्री चेहरा जैसे प्रोजेक्ट हो, हो रहे थे बंगाल में।
हम्म। हम्म।
तो ये सब चीज़ें, उसकी एनालिसिस भी, उसका आत्ममंथन भी भाजपा को करना जरूरी हो जाता है। ये अच्छा है कि असम में आपने एक स्टेक जमाया और इसमें काफ़ी आपका रणनीति सफल रहा। बिहार से सबक लिया आपने। बिहार में जो आप जिस तरह से आपका पूरी रणनीति आपकी फेल रही थी, उस बिहार मॉडल को आपने असम में, चूंकि वहाँ जो क्षेत्रीय दल थे बोडो के या ऑल असम गण परिषद के, उन तमाम लोगों को आपने जोड़ा और वहाँ पर एक चुनावी रणनीति, चूंकि एंटी इनकम्बेंसी तो थी और खासकर कांग्रेस की जो रणनीति थी उसमें भी एक जिद थी कि भाई हम मुस्लिम संगठनों से अपना नहीं तालमेल बैठाएंगे।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें भी, और धीरे धीरे जिस तरह से वहाँ पर पार्टी के भीतर भी जो बड़े नेता थे उनसे भी मिलना जुलना एक तरह से राजीव राहुल गांधी का यहाँ पर एक दूरी थी, वो सब चीज़ें भी एक फैक्टर वहाँ पर काम कर रही थी असम में।
हम्म।
तो असम में कांग्रेस भी अपनी वजह से भी हारी है।
हम्म।
कांग्रेस का जो एक तरह से ओवर कॉन्फिडेंस हो गया था कांग्रेस नेतृत्व का, क्षेत्रीय नेतृत्व का, वो भी उस हार की वजह है।
हाँ। उसकी भी एक हार की बड़ी वजह रही थी।
जी, उसका उसका आत्ममंथन इसलिए जरूरी है।
मुकेश वाजपेयी साहब। हाँ। हाँ।
अनुज जी ने ध्यान दिया हुआ कि कल से ही बहस चल रही है कि कांग्रेस को एक बड़े सर्जरी की जरूरत है।
हम्म।
क्यों बड़ा सर्जरी मतलब, और वो बड़ा सर्जरी क्या वो सर्जन सिर्फ सोनिया गांधी होंगी या वो सर्जन और लोग होंगे, या उसमें ये हो सकता है कि भाई दूसरा नेतृत्व आप क्यों नहीं दे रहे हैं, एक आप सलाहकार मंडल बना दीजिए जिसमें बड़े बुजुर्ग नेता रहें और नया नेतृत्व ज्योतिरादित्य सिंधिया जैसे लोग या शर्मा, आनंद शर्मा जैसे लोग उसमें आए, या बहुत सारे ऐसे चेहरे हैं जो कि संसद से लेकर बाहर तक सड़क तक लड़ाई लड़ रहे हैं, उनको आप दीजिए नेतृत्व और आजमाइए उसको।
हम्म।
तो इस पे मंथन कांग्रेस तो पूरा ओवरऑल की जरूरत है इस समय, तो उन चीज़ों को लेकर जी
ये ये आवाज तो उठने उठने लगी है, लेकिन बड़ी बात यह है कि क्या वाकई ही इस आवाज पर अमल किया जाएगा? अनुज अत्रे साहब के पास आऊंगा, लेकिन उससे पहले मुकेश वाजपेयी साहब, क्या जो आपने सवाल उठाया कि भ्रष्टाचार का पर्यायवाची आपने बता दिया कांग्रेस पार्टी को, तो वाकई कई वाजिब सवाल पुष्परंजन साहब ने खड़े कर दिए हैं।
हाँ बिल्कुल।
तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल में क्यों नहीं वो आपने देखने को मिला?
नहीं नहीं, जो जो पुष्परंजन जी ने सवाल करे, बहुत अच्छे सवाल करे, और आप जरा मेरे को टाइम देंगे तो मैं इसका जवाब देता हूँ।
हाँ बताएँ।
सबसे पहले पुष्परंजन जी ने बताया कि जी जीत जो पाँचों राज्यों में हुई वो अलग अलग एक कह लें कहीं काम, हाँ, विचारधाराओं की जीत हुई।
विचारधाराओं की।
हम्म।
बिल्कुल मैं भी इस बात को मानता हूँ, लेकिन उस चीज उस उस जगह कॉमन चीज एक ही है कि पाँचों जगह में, चारों जगहों में हार एक ही की हुई है, वो कांग्रेस है। विचारधाराएँ चाहे अलग अलग जीती हो, लेकिन एक कॉमन चीज, एक कॉमन फैक्टर ये रहा कि कांग्रेस की वहां पे चारों जगह पे दुर्दशा हुई। दूसरा सवाल आपने करा कि भ्रष्टाचार क्यों नहीं चला।
बाकी चार राज्यों में आपकी पार्टी की बहुत बड़ी अच्छी दशा हुई, आप ये कहना चाहते हैं?
देखिए अनु जी एक सेकंड, अनु जी, अनु जी एक सेकंड, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं।
नहीं नहीं, आप आप कांग्रेस की दुर्दशा हुई है, आप पैंसठ सीटों भी जीते हो, हम एक सौ चालीस सीटों भी जीते हैं, वाजपेयी जी पाँचों राज्यों के उठा दें आप दुर्दशा, आप बोलिए सर, पर आंकड़े ठीक रखिए, जनता के सामने, लोग देख रहे हैं, आपकी बात सुन रहे हैं, लोगों को जो आपकी जो आपकी पार्टी की जो आपकी पार्टी की नीति है थोड़ा बदल लो उसको, आप भी, आप जनता के सामने एक जिम्मेदार चैनल पे बैठे हैं।
अनु जी बोलिए, मैं सर अनुज जी उस बात को मैं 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 आप आप बोलने तो दीजिए। हाँ मैं मैं आप बिल्कुल, अरे मैं आ, अभी मैं सर की बात का जवाब दे दूं, फिर आपकी बात का भी जवाब दूंगा और आप सुनिए, उसके बाद बोलिए, अच्छा लगेगा। देखिए होता यह है, होता यह है कि भ्रष्टाचार की बात तो हर कोई करता है, जनता ये देखती है कि भ्रष्टाचार की बात कर कौन रहा है। चोर ही कह रहा है कि जी ये चोर है, ये चोर है। वहां तो कांग्रेस को सब जानते हैं कि भ्रष्टाचारी है। और जहां तक लेफ्ट की बात है, तो लेफ्ट का शासन उन्होंने देखा हुआ है, वहां की जनता परेशान थी। तो जब वो भ्रष्टाचार की बात वहां पे करी जा रही थी तो वो जनता ये भी देख रही थी कि भ्रष्टाचार की बात कर कौन रहा है, ये तो खुद वहां पे सेंटर में चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़े गए, तो उनकी बात नहीं सुनी गई। जहां तक देखिए हमारी बात है, हमने कहीं पे भी कभी भी क्लेम नहीं करा कि हम बाकी जगह पे सरकार बनाने जा रहे हैं। हमारी तरफ से कहा गया कि आसाम में हम जरूर सरकार बनाएंगे, बाकी जगह पे हमारी उपस्थिति दर्ज होगी, हम अपनी उपस्थिति दर्ज करा कराएंगे। और हमारा वोट वोट परसेंटेज जो बड़ा है वो इस बात का गवाह है कि हमने अपनी उपस्थिति सार्थक रूप में हर प्रदेश में दर्ज कराई है।
दर्ज कराइए।
थोड़ा
कितनी सीटों पे जमानतें
दूसरी,
थोड़ा बीच में मैं टोक
जब्त हुई हैं?
हाँ।
रहा हूं क्योंकि आप मेरे प्रश्न का उत्तर दे रहे थे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
आ, मुकेश जी देखिए, आप थोड़ा विजुअल्स निकालिएगा अगर आपकी ध्यान में हो।
हम्म
ये अमित शाह जी ने जो बहुत भाजपा के चाणक्य माने जाते हैं और रणनीतिकार भी हैं, केरल में कहा था कि केरल का जो चुनाव परिणाम आएगा उसमें हंग असेंबली होगी और बीजेपी के सपोर्ट से ही वहां सरकार बनेगी। बहुत ही कॉन्फिडेंस से कहा था। आप ऑन रिकॉर्ड इस बयान को देखिएगा, चेक कीजिएगा। दूसरा, आप जो कह रहे हैं कि कांग्रेस को नुकसान हुआ है, कांग्रेस को कई जगह बंगाल में कांग्रेस को फायदा हुआ है। बंगाल में 2011 का रिजल्ट सिर्फ 40 था कांग्रेस को, अभी 42 मिला है कांग्रेस को। तो बंगाल में जो कांग्रेस जिस उसमें लेफ्ट को नुकसान हुआ है बंगाल में, इस पर ध्यान दीजिएगा।
देखिए
कांग्रेस को पुडुचेरी में फायदा हुआ, उसको सत्ता में दोबारा आने का मौका मिला है।
कितने, एक दो सीट देखिए, अगर आप ओवर, मैं वही मैं
तो हालांकि ये ये कोई पैरामीटर नहीं कांग्रेस के
लेकिन पुष्परंजन साहब,
वही आपको सुन, मैं मैं
आलाकमान खुश हो जाएं, ये कोई
ये ये लेफ्ट और
देखिए, मैं मैं
पैरामीटर नहीं है।
लेफ्ट और कांग्रेस हालाँकि चुनाव तो मिलकर ही लड़ रहे थे,
मैं आपकी आपकी
हाँ
चाहे वो नुकसान कांग्रेस का कहा जाए या लेफ्ट का कहा जाए, आखिरकार हार
मैं आपकी
नहीं, कांग्रेस को नुकसान जो लेफ्ट को, कांग्रेस
तो गठबंधन की गठबंधन की हार हुई है।
नहीं नहीं
ने अपने साथ जो लेफ्ट का नुकसान किया वो बंगाल में किया है साथ साथ,
हम्म।
नहीं, मैं देखिए
लेकिन कांग्रेस को बंगाल में फायदा हुआ है। ये भी लेफ्ट के लिए बड़ी एनालिसिस की बात है कि आपने बंगाल में इस तरह की रणनीति क्यों चुनी, हालाँकि अभी लेफ्ट का कोई नहीं है जो जवाब दे, लेकिन उन्होंने वही रास्ता अपना लिया जो सीपीआई ने किसी जमाने में अपनाया था।
हम्म। अपनाया था, बिल्कुल बिल्कुल।
और सीपीआई ने इतना आत्मघाती कदम किया कि किसी जमाने में केरल में सीपीआई की सत्ता हुआ करती थी, धीरे धीरे सीपीआई वहाँ से साफ हो गई, वहाँ सीपीएम ने उसको संभाल लिया।
हम्म। सीपीएम ने संभाल लिया, बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप उसी रास्ते पे चल रहे हैं और इसी वजह से मानिक सरकार ने, मानिक सरकार
नहीं नहीं, मैं मैं
हाँ।
बंगाल के चुनाव में नहीं आए वहाँ से
हाँ बिल्कुल।
प्रचार के लिए, जबकि वो मुख्यमंत्री हैं लेफ्ट के।
बिल्कुल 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 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अनुज अत्रे साहब, अनुज आत्रे अनुज आत्रे जिस तरह की बात पुष्प रंजन साहब ने कहा था कि वाकई ही एक बड़ी सर्जरी की ज़रूरत है कांग्रेस के अंदर और जिस तरह के शोर भी उठने लगे हैं पार्टी के अंदर, तो क्या इस पर विचार होगा, क्या कोई नया सर्जन सामने आएगा?
देखिए, सर्जन और सर्जरी वाली बात वो तो हमें समझ नहीं आती। ठीक है, दिग्विजय, हाँ मैं बिल्कुल बोला, दिग्विजय सिंह जी ने बोला, उन्होंने अपनी एक भाषा में एक वैसे ही कुछ एक व्यंग्यात्मक रूप में बोला, उसको व्यंग्य रूप में बोला, पर हाँ निश्चित तौर पे पार्टी में मंथन चल रहा है, आत्ममंथन की आवश्यकता
आपके नेता ने बोला है,
नहीं, उन्होंने बाकायदा प्रस्ताव दिया आला कमान को।
है, मंथन हाँ प्रस्ताव दिया है, ठीक है दिग्विजय सिंह, कोई बात।
मजाक में नहीं बोला। और 2014 से आज तक आप आत्ममंथन कर ही नहीं पाए। उन्होंने ये भी बोला है कि अब आत्ममंथन की जरूरत नहीं, अब निर्णय की जरूरत है, अब सर्जरी की जरूरत है। आत्ममंथन तो बहुत हो चुका, और वो आत्ममंथन का ही नतीजा है कि आज हम कहाँ से कहाँ पहुँच गए, ये उनके शब्द है जी।
कोई नहीं, मुकेश वाजपेयी साहब, मुकेश वाजपेयी साहब, ये कांग्रेस का काम है, ये कांग्रेस का काम है, क्योंकि आपको भी मंथन करने की ज़रूर ज़रूरत है,
<laughs> नहीं नहीं, मैं तो मैं मैं आपने मेरी मेरी आप भाटी साहब
दो सौ चौरानवे,
क्योंकि मुकेश वाजपेयी साहब,
आपने मेरी पूरी बात नहीं आप मैं
दो सौ,
मुकेश वाजपेयी
तो
दो सौ,
साहब, बड़ी बात यह भी है कि आप सिर्फ़ वहीं पर जीत हासिल कर पा रहे हैं जहाँ पर सीधा मुकाबला आपका कांग्रेस के साथ में है।
मैं तो मैं तो मैं तो देखिए, मैं तो मैं मैं आपको
दो सौ चौरानवे सीटों में
क्षेत्रीय पार्टियाँ
देखिए
से चार
लगातार
भाटी
सीटों पे आए हैं, इन्होंने
बीजेपी को अभी
साहब, मैं तो
इतना बड़ा वहाँ पे बवंडर मचाया बंगाल में
भी दबा रही हैं।
मैं तो अनुज के बड़ा बड़े होने की वजह से एक छोटी सी अनुज जी को राय देता हूं कि अपनी पार्टी में राय दें कि आप किसी की ना सुने, आप जल्दी से जल्दी राहुल गांधी को अध्यक्ष बनाएं।
इन्होंने।
मेरी तो ये इनसे, इनको राय है, और मैं तो सब मिठाई बांटूंगा उस दिन जिस दिन राहुल गांधी जी अध्यक्ष बन जाएंगे।
नहीं, आपकी, आपकी राय को मैं चाहूंगा कि आप अपनी, आप अपनी, आप अपनी, आप अपनी राय,
आप बनाए तो सही, आप ना तो अध्यक्ष बनाते हैं उनको, ना आप सर्जरी की बात करते हैं, आप करना क्या चाहते हैं देश की जनता ही जानना चाहते हैं। हम तो खुश होंगे उस दिन जिस दिन राहुल जी अध्यक्ष बनेंगे।
वाजपेयी जी चलो मुझे बोलने दीजिए आप, मैं मुझे बोलने दीजिए इस बात का, मेरे को इनका
चलिए चलिए, ठीक है ठीक है ठीक है, यहाँ पर अनुज अत्रे साहब रोकूंगा, मैं आपको रोकूंगा यहाँ पर छोटे से ब्रेक के लिए हम रुकेंगे। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो एक बार फिर से जानने की कोशिश करेंगे कि वाकई कांग्रेस पार्टी का सर्जन कौन होगा। छोटा सा ब्रेक, तुरंत लौटते हैं।
शर्मा जी, आजकल पेट्रोल बहुत महंगा हो गया, क्यों ना आप अपनी गाड़ी में केरोसिन ऑयल डाल लो,
लाखों की गाड़ी बर्बाद कर दूं?
बाइक में डाल लो,
गाड़ी चाहे सस्ती क्यों ना हो, बर्बाद नहीं करूंगा।
पर आप अपनी और बच्चों की जिंदगी जो बर्बाद कर रहे हो उसका क्या?
मगर कैसे?
इस खाने में जहर है।
कीटनाशक है इसमें।
मैं क्या करूँ, हर चीज में मिलावट ही मिलावट है।
आपको पता ही नहीं, एक प्रोडक्ट लॉन्च हो गया है जिसमें मिलावट नहीं।
कौन सा?
एमएसजी 100% प्योर है, ऑर्गेनिक भी है।
अच्छा।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। वाकई एक बड़ा सवाल है कि जिस तरह से पाँच राज्यों के चुनावों के नतीजे सामने आए हैं, वो राजनीति में क्या कुछ नया मोड़ लेके आएगा? क्या वाकई ही बीजेपी जिस टॉपिक के साथ, जिस एजेंडे के साथ आगे बढ़ रही थी, क्या वो उसमें सफल हो रही है? क्या वाकई ही कांग्रेस का वर्चस्व हिंदुस्तान की राजनीति में कम होता जा रहा है? क्या ये चुनावों के नतीजे एक थर्ड फ्रंट को एक नई हवा देने का भी काम करेंगे? बहुत सारे सवाल हैं, हमारा पैनल हमारे साथ बना हुआ है, डिबेट को आगे बढ़ाते हैं। अनुज अत्रे साहब, आपके पास आऊँगा, चूँकि ब्रेक पर जाने से पहले आपका अधूरा रह गया था जवाब। जिस तरह से वोट परसेंटेज कम हुआ है उसको देखते हुए, जिस तरह से आपसी संगठन की अगर मैं बात करूँ तो आपके वरिष्ठ नेता सवाल उठा रहे हैं, प्रस्ताव दे रहे हैं पार्टी को कि नए चेहरे की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो क्या अब बदलाव का समय आ गया है?
नहीं, ऐसा किसी ने नहीं कहा कि नए चेहरे की आवश्यकता है। चेहरा हमारा बिल्कुल ठीक है। संगठन में कहीं ना कहीं वैचारिक वैचारिक मतभेद आ रहे हैं या कुछ ना कुछ पॉलिसी में कहीं ना कहीं कुछ कमी आ रही है जिसमें हमारे को एक उसमें थोड़ा सा परिवर्तन लाने की आवश्यकता है। निश्चित तौर पे वो, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी जिस प्रकार से हार हुई है, हमें उसमें स्वीकार करने में कहीं कोई शर्म नहीं है। हम भारतीय जनता पार्टी के लोगों की तरह हमें अपनी हार स्वीकार करने में कहीं कोई शर्म नहीं है। इन लोगों की 500 सीटों पर जमानत जब्त हुई, जो एक विश्व रिकॉर्ड बनाया इन्होंने, तो इन लोगों को शर्म नहीं आती स्वीकार करने में। इन लोगों ने इतना बड़ा मुद्दा उठाया बंगाल में सुभाष चंद्र बोस का, पिछले डेढ़ साल से इन्होंने जो एक योजनाबद्ध तरीके से लेकर के आया सुभाष चंद्र बोस जी को फाइलें निकाल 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 के सार्वजनिक करी। केवल और केवल बंगाल का चुनाव का मंशा था, वहां दो सौ चौरानवे सीटों में से चार सीटें जीते हैं, जिसकी ये अपनी बात कर रहे हैं कि हमारा वोट परसेंटेज बढ़ा है, हम लोग बहुत जो है राष्ट्रीय पार्टी बनते जा रहे हैं। पहली बार इन्होंने नॉर्थ ईस्ट में अपने किसी राज्य में अड़सठ सालों में जाकर के सत्ता हासिल की। हम लोग लगातार पंद्रह साल से वहां सीट पे हासिल थे। ऊपर आसमान की तरफ थूकने वालों को थोड़ा नीचे भी देखना चाहिए। इनको मेरे को इतना ही सही कहना है कि आदमी को बड़े बोल तब बोलने चाहिए, जो जीतता है वो हारता भी है, जो हारता है वो जीतता भी है। ये चक्र है, यही हमारी देश की लोकतंत्र की बहुत बड़ी खूबी है।
नहीं अनुज जी, अनुज जी बड़ा सवाल वही है, बड़ा सवाल वही है, वही है क्योंकि जिस तरह से अब तक बिल्कुल साफ थी, गायब थी नॉर्थ ईस्ट से भारतीय जनता पार्टी, और एक साथ वो किसी राज्य में सरकार बना लेती है, वो भी एक ऐसे राज्य में जहां पर लगातार पंद्रह सालों से आपकी सरकार थी, तो वाकई एक चिंता का विषय तो है ही। खैर, यहाँ पर मुकेश वाजपेयी, आपसे एक बात और जानना चाहूंगा, अगर असम में आप लोग सरकार बना रहे हैं, असम में जो जीत हुई है वो बीजेपी की जीत है या आरएसएस की जीत है?
देखिए, चाहे वो असम हो, चाहे वो हरियाणा हो, चाहे महाराष्ट्र हो, जहाँ पे भी भारतीय जनता पार्टी जीतती है वहाँ के एक एक कार्यकर्ता की जीत होती है, वहाँ पे एक एक सपोर्टर की जीत होती है और सबसे बड़ी बात वहाँ की जनता की जीत होती है। अभी अनुज जी बोल रहे थे कि जी शर्म हम हमारे को तो बड़ी शर्म है और हम इस हाई को हार को स्वीकार, इसके अलावा आपके पास और कोई चारा है क्या? क्या आप इसके अलावा कुछ कर सकते हैं? आप हार आप हमने तो देखिए आत्मंथन करा बिहार में, दिल्ली में, हम बिल्कुल करा, हम डंके की चोट पे कह रहे हैं, हम दो राज्य हारे थे और आत्मंथन करा और आज हम तीसरे राज्य में चुनाव जीत के दिखा दिया।
आप भी स्वीकार कर लो ना 500 सीटों पे जमानत जब्त हुई है आपकी। आप स्वीकार कर लें 500 सीटों पे जमानत जब्त हुई है। केवल आसाम में, केवल आसाम में आप कुछ सीटें जीते हैं, आप चार सीटों में बुरी तरह, चार राज्यों में बुरी तरह हारे हैं आप।
हमने आत्मंथन करा, हमने अपनी कमियां देखी, अपनी कमियों को दूर करा, लेकिन आप ऐसी बातें ना करें क्योंकि ना तो कभी आप, आप आपको अपनी कमियां दिखेंगी, ना आप कभी उन कमियों को दूर करेंगे, क्योंकि जो आपकी आपकी कमी है, देखिए देखिए सोते हुए आद,
हम अपनी कमियां स्वीकार करते हैं वाजपेयी जी। आप देखिए, आपने बंगाल में सुभाष चंद्र बोस जी की किस प्रकार से फाइलें ला करके कांग्रेस के नेताओं को बदनाम करने की कहीं कोई कसर नहीं छोड़ी कि हमारे को चुनाव चुनाव में विजयी हो सके।
देखिए सोते हुए आदमी को उठाया जा सकता है, लेकिन जो जगता हुआ आंखें बंद करके लेटा हो उसको नहीं जगाया जा सकता।
जनता ने आपको जवाब दे दिया बंगाल की जनता में, केवल चार सीटों पे जीते हैं, बाकी सारी सीटों पे आपकी जमानतें जब्त हुई हैं वहां पर।
अनुज जी, सोता हुआ आदमी जो होता है ना उसको जगाया जा सकता है, लेकिन जो जगा हुआ आंखें बंद करके लेटा हो उसको नहीं जगाया जा सकता। आपको सब मालूम है कि आपके अंदर क्या कमी है, आपके नेता कौन क्या, क्या किस तरह के हैं, वो काम नहीं कर पा रहे हैं, वो वो पार्टी को नहीं चला पा रहे हैं, लेकिन आप कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि क्योंकि आप
हमारे नेता नहीं कर पा रहे, हम स्वीकार करते हैं। सुनिए, आप स्वीकार करेंगे, आपके दो साल से केंद्र में सरकार है, आपके नेताओं ने कितने बड़े बड़े दावे और वायदे किए थे, उन वायदों में से कौन सा पूरा किया? आपने काला धन इतना बड़ा आपने लोगों से वायदा किया था, काला धन का इतना बड़ा मुद्दा उठाया था, चुनाव से एक साल पहले से आपने मुद्दा उठा दिया था कि देश का काला धन जो है कई लाख करोड़ रुपए बाहर है, हम उनको अगर लेकर के आए हर आदमी के खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए आ जाएंगे। क्या आप उस खाते के हिसाब से पंद्रह हजार रुपए भी लेकर के आए? आप देश का काला धन लाना तो छोड़िए, देश का सफेद धन लेकर के विजय माल्या को आपने
अनुज ठीक है, ठीक है,
आएगा आएगा
फ्री एस्टेट
ठीक है, अलग मुद्दा है
आएगा अगस्त
दे दिया नौ हजार करोड़ रुपए।
वो, आज का मुद्दा नहीं है, वो टॉपिक आज का नहीं है, वो आज का टॉपिक नहीं
अगस्ता लैंड में काला धन भी आएगा और जो रिश्वत
नहीं
है।
ली है वो
नहीं, आप आप
और इन तमाम
रिश्वत किसने ली है वो
आप इनको इनको
बातों को अगर शायद आप
भी आएंगे।
सरकार की दो साल से
अगस्ता
चुनावों के दौरान जनता के
सर,
आप आप देखते जाइए।
सामने बोलते तो वहां पर आपको ज्यादा उसका
आप दो सरकार दो साल से इनकी सरकार
अरे
फायदा होता।
चल रही है, सरकार की नाकामियां हैं इनकी, जो इन्होंने 500 सीटों पे इनकी जमानत जब्त कराई है, जो देश की जनता ने इनको करारा जवाब दिया है, इनको देश की जनता ने पांच राज्यों में से चार राज्यों में इनको मुंह की खानी पड़ी है।
अभी तो अभी तो शुरुआत हुई है।
शायद इतनी बुरी गति किसी भी देश की राष्ट्रीय पार्टी की आज तक इतने चुनाव लड़ने के बाद किसी सीट में हुई हो।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। पुष्परंजन, पुष्परंजन साहब, आपसे जरा समझना चाहूंगा, असम में अगर मैं बात करूं भारतीय जनता पार्टी का कोई वर्चस्व नहीं था, शुरुआती दौर से ही संगठन भी बहुत ज्यादा मजबूत वहां पर नहीं था, लेकिन एक सच्चाई ये भी है कि पिछले अगर मैं साठ साल की बात करूं तो उसी वक्त से आरएसएस लगातार वहां पर सक्रिय था, संघ के प्रचारक वहां पर थे, लोग वहां पर थे, कार्यकर्ता वहां पर थे। तो असम में जो जीत हुई है वो बीजेपी की जीत है या आरएसएस की जीत है?
नहीं, आप बहुत ही बुनियादी सवाल उठा रहे हैं। असम में दरअसल जीत बीजेपी की नहीं, आरएसएस की है। संघ ने वहाँ बहुत काम किया है। आप 2014 या 2013 का भी जो अभी निवर्तमान मुख्यमंत्री हैं कांग्रेस के, उनके बयानों को देखिए, गौर कीजिएगा तो उनके बयानों में बराबर इस चिंता को जाहिर की थी कि चाय बगानों में धीरे धीरे आरएसएस अपना वर्चस्व बढ़ा रहा है, हड़तालें जो हो रही है मजदूर संगठनों की चाय बगान में वो आरएसएस की शह पे हो रही है।
हम्म।
वहाँ पर शहर में जो तमाम अड़चने हो रही हैं ब्यूरोक्रेसी में या दूसरे चीज़ में आरएसएस के लोग करा रहे हैं।
हम्म।
ये बराबर बरुआ साहब का बयान इस तरह से, सॉरी उन, उनका बयान, पूर्व मुख्यमंत्री का बयान आता रहा है।
हम्म।
एक पार्टी को अपना आत्ममंथन करना करना चाहिए कि हेमंत विश्व शर्मा क्यों उनको छोड़ के चले गए।
हम्म।
वो सेकंड मैन थे पार्टी में। उनको छोड़ने की वजह बहुत बड़ी ये थी कि उनको आश्वासन मिला था कि अगला कुर्सी मुख्यमंत्री का आपको दिया जाएगा, लेकिन वो जब उन्हें लगा कि और यहाँ भी दिल्ली जब भी वो आते थे तो उनको आला कमान से मिलने की उनकी खुद की शिकायत थी कि आला कमान से मिलने नहीं दिया जा रहा है मुझे। तो कांग्रेस का इतना बड़ा रणनीतिकार को तोड़ा बीजेपी ने।
हम्म।
एक रणनीति ये थी, बोडो पीपुल्स फ्रंट जो कल तक अलगाववादी संगठन माना जाता था, उसके नेताओं को फिर धीरे धीरे बीजेपी ने अपने आईने में उतारा कि आप हमारे साथ आइए।
हम्म। हम्म।
उसी तरह जैसे कश्मीर वाला मॉडल था कि कई अलगाववादियों को अपने उसमें, तो यहाँ पर बीजेपी के एक है कि अपने केंद्र से जब बाहर राज्यों में की राजनीति में जाते हैं तो उसी फार्मूले पे जाते हैं जो वहाँ स्वीकृत हो।
हाँ जी। जी। हम्म।
जैसे बीफ वहाँ अगर नॉर्थ ईस्ट में एक्सेप्टेबल है तो बीफ से परहेज नहीं है।
हम्म।
अगर अलगाववाद के वाले लोग भी मुख्य धारा में आना चाहते हैं तो वहाँ ही परहेज नहीं है, चलिए भाई बोडो वाले आप आ जाइए हमारे साथ।
हम्म।
तो इस तरह से वहाँ पर उन्होंने जोड़ा उनको कि भाई आ जाइए राष्ट्र के मुख्य धारा में।
हम्म।
तो बोडो वाले आए, आपके पास एजीपी के लोग आए। अब इनको लेके आप what next, मतलब आप आगे सत्ता आपको कैसे चलाना है। अभी एक बहुत बड़ा एजेंडा सामने आने वाला है, बांग्लादेश की का जो बॉर्डर है वहाँ फेंसिंग कराना है आपको, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा चार्ज्ड एजेंडा है कि आप इसको तुरंत कीजिए आपको, क्योंकि गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने भी बयान दे दिया है कि हमें 2016 के अंत तक इस काम को पूरा कर देना है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक बहुत प्राइम एजेंडा, उसमें बांग्लादेश से आपके संबंध बिगड़ेंगे क्या होगा, क्योंकि वहाँ भी जो एक ये भी सवाल उठ रहा है कि जो बांग्लादेश से आए हुए सिर्फ मुसलमान ही नहीं, हिंदू भी वहाँ से आए हुए हैं, तो आप क्या करेंगे उनको, क्या उन हिंदुओं को ही मुसलमानों के साथ वापस कर देंगे?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये कह रहे हैं कि नहीं जी हिंदू को रखेंगे मुसलमानों को वापस कर देंगे।
हम्म।
तो ये समाज में भी वहाँ पर असम में एक बड़ी चुनौती होने जा रही है और बांग्लादेश सरकार के सामने
सरकार के सामने जो नई सरकार का चयन हुआ है,
मैं जवाब दे देता हूँ।
जी। प्लस ये जो बोडो को और एजीपी को आप अपनी पार्टी में, अपने सरकार में कैसे एडजस्ट करें, हालांकि बहुत अच्छी मेजोरिटी इनके पास आई हुई है, उस मेजोरिटी में ये सरकार चलाएंगे कुछ दिन, लेकिन वो उस वर्च पे, उस किनारे पर है कि अगर इनकी पार्टी से कोई हेमंत विश्व शर्मा जैसा कोई खड़ा हो गया साल दो साल में, तब इनके लिए मुश्किलें, वही वही चोट कांग्रेस भी पहुँचा सकती है जिस तरह से आप कांग्रेस को तोड़ने में आपने काम किया।
हाँ, कैसे उनके साथ सामंजस्य आपका बैठेगा? हाँ। हम्म। हम्म। मुश्किल की घड़ी आ जाएगी सामने। हाँ। ठीक है ठीक है, मुकेश वाजपेयी मुकेश वाजपेयी।
देखिए देखिए, आसाम का एजेंडा बिल्कुल क्लियर है। वहाँ पे तीन मेन इशू थे जिस पे इलेक्शन लड़ा गया। नंबर वन था इलीगल माइग्रेंट जो वहाँ के हैं। दूसरा इशू था कि वहाँ के चाय बगान के मजदूरों की हालात, और तीसरा एक आदिवासी का जो स्टेटस वहाँ पे आदिवासी लोगों को मिलना चाहिए था वो। ये तीनों जो मेन इशू थे, इनको बीजेपी ने फोकस करा था। और इसीलिए असम गण परिषद हो या बोडो हो, आप देखिए, मैं पुष्परंजन जी की विद्वता का बिल्कुल सम्मान करते हुए कहना चाहता हूँ कि देखिए, हमारा ये एक नीति रही है कि अगर कुछ लोग किसी गलत धारा में चलेंगे तो उनको मेन स्ट्रीम में लाना चाहिए। आपने देखा होगा कश्मीर में भी दो जने सज्जाद लोन और एक दूसरे को हम लेकर आए उनको, और वो वहां पे इलेक्शन जीते और आज पार्टी में, उसमें सरकार में है। तो ये तो होना चाहिए। आप देखिए, अगर कोई हमारे से अलग होके किसी गलत रास्ते पे चला गया है और वो वापस आना चाहता है, भारत के संविधान में विश्वास करना चाहता है, अपनी गलती को सुधारना चाहता है, तो उसको मौका मिलना चाहिए।
नहीं, आपने एक और अच्छा काम किया, वहाँ पांच जगहों पर मुसलमान प्रत्याशी उतारे थे, पांच जगहों पर बीजेपी ने, जलेश्वर, बागवार, जमुनामुख, नजीरा और सेतिया, पांच जगहों पर।
देखिए, बीजेपी कभी भी ये देख के भी नहीं नहीं पुष्परंजन जी देखिए, बीजेपी कभी भी ये नहीं देखती कि ये मुसलमान है इसलिए इसको उतारा जाए या हिंदू है इसलिए उतारा जाए। बीजेपी की प्रायोरिटी ये होती है कि वहां पे काम करने वाला नेता कौन है, वो चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो या किसी अन्य जाति का हो। बीजेपी कभी कांग्रेस की तरह ये नहीं देखती कि वोट बैंक किसको ज्यादा मिलेगा, अगर मुस्लिम डोमिनेट एरिया है तो वहां मुस्लिम उतारो, हिंदू डोमिनेट, इस तरह की हमारी राजनीति नहीं है, ना हम कभी करते हैं।
कांग्रेस से हटके भी कुछ सोच लिया करो आप वाजपेयी जी, आपके दिमाग में कांग्रेस का इतना खुमार है कि सपने में भी आपको कांग्रेस आती है आप लोगों को।
कई जगह ऐसी कई जगह कई जगह ऐसी होती है कि जहां हिंदू, अनुज जी, कई जगह ऐसी होती है जहां पे हिंदू बहुत बहुतायत होते हैं, लेकिन हम मुसलमान कैंडिडेट उतारते हैं, क्योंकि
ठीक है।
नहीं, वही मैं कह रहा हूं कि आप राज्य से, केंद्र से जब बाहर राज्यों की तरफ जाते हैं तो आपकी नीति उसके हवा
हम इसका सीधा सा सीधा
वहाँ के वहाँ के
नहीं नहीं इसकी इसका
मौसम मौसम के हिसाब से आप
आधार पर इनकी नीतियाँ तैयार हो जाती हैं।
नहीं नहीं नहीं
बदल जाते हैं।
हाँ।
बीफ आपको नॉर्थ ईस्ट में देखिएगा, बीफ आपका इशू नहीं होगा।
बिल्कुल बदलने की बात नहीं। हमारी
जब आप 2017 2018 के चुनाव में जाएंगे, जब उस तरफ बढ़ेंगे तो बीफ आपके लिए एजेंडा बदल चुका होगा वहां पर।
देखिए, बीफ का जो कॉन्स्टिट्यूशन में बैन लगा हुआ वो उस पर हम आज भी कायम है, आगे भी कायम रहेंगे। जहां तक आपने बात करी कि हमारा एजेंडा बदल जाता है, बिल्कुल नहीं। आप हम चाहे सत्ता में रहें या विपक्ष में रहें या बिल्कुल कहीं ना रहें, लेकिन हमारा जो अपना एजेंडा है वो उसी तरह से काम करता है, उसी तरह पे हम कायम रहते हैं। हम बिल्कुल टस से बस नहीं होते हैं।
ठीक है ठीक है, अनुज आत्रेय साहब, अनुज आत्रेय साहब, यहाँ पर दो वाकई बड़े सवाल हैं, क्योंकि अभी इस तरह के हालात उत्तराखंड में भी देखने को मिले, पूरी तरह से हाहाकार मच गया, सरकार में उलट पुलट हो गई। उन लोगों का भी कहना यही था कि वहां पर आला कमान से मुलाकात नहीं हो पाती है, उनकी बात नहीं सुनी जाती है, और यही एक वजह रही कि असम के एक बड़े सलाहकार, बड़ा चेहरा टूटकर बीजेपी में शामिल हो गया, और उसकी वजह सिर्फ ये रही कि आला कमान से मुलाकात नहीं हो पाती है, उनकी जो समस्या है उनको नहीं सुना जाता है। तो वाकई ये एक बड़ी वजह मानते हैं हार की कि जो नेता हैं वो अपनी बात नहीं पहुंचा पाते हैं आला कमान तक।
देखिए, एक शिकायत केवल उन लोगों की रहती है, ये चुनिंदा एक आधे परसेंट नेता जो हैं, जो पार्टी छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में चले गए, उसके बाद उनकी वो शिकायत वहां पे सामने आई है। पार्टी रहते हुए आज तक कभी किसी नेता ने शिकायत नहीं करी। अगर ऐसी कोई शिकायत होती इतने सालों से वो क्यों रहे पार्टी में? पार्टी ने उनको नंबर दो की स्थिति, हैसियत का दर्जा दे रखा था, ऐसी दे रखा था आला कमान से बिना मुलाकात हुए। कौन कहता है शीर्ष नेताओं की से मुलाकात नहीं होती? कैसे बैठ करके जो है समय समय पर बुलाते रहते हैं। हमारे, हमारा एक पार्टी का एक संगठन बना हुआ है, एक, एक प्रोटोकॉल बना हुआ है, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उसके नीचे उपाध्यक्ष हैं, उसके नीचे प्रदेश के प्रभारी हैं, समय समय पर मतलब फिर प्रदेश अध्यक्ष हैं, सबकी आपस में बैठकें होती रहती है, तालमेल होती रहती है, जिसकी जिस समय आवश्यकता होती है उस समय उसको बुलाया जाता है, उनसे बैठ करके विचार विमर्श किया जाता है। ये केवल उन लोगों की शिकायत है कि जिन्होंने पार्टी छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में चले गए और कुछ ना कुछ अब उनको वहां पर अपनी लॉयल्टी शो करनी है और कुछ ना कुछ अपना बहाना बताना है कि हम इस कारण से गए छोड़ करके। ये तो वो कह नहीं सकते कि हमें सत्ता का लालच था और जो है हमें पद का लालच मिल रहा था, हम इसलिए चले गए वहां पर। अब कुछ ना कुछ उनको शिकायत बोलनी है तो कुछ ना कुछ अनर्गल आरोप लगाए जाते हैं।
अनुज साहब, पद तो पद तो आपने दिया ही हुआ था। पुष्परंजन, हाँ।
आ, मैं थोड़ा सा कुछ बताना चाहूँगा अनुज आत्रेय जी को। तरुण गोगोई जी के विरुद्ध चुनाव से पहले, बहुत पहले, मतलब कि पाँच छः महीने पहले, उनके तौर तरीके पर, उनके इंटरेक्शन पर कार्यकर्ताओं से जिस तरह का सुलूक होता था, उसके विरुद्ध कम से कम तीस बत्तीस शिकायतें, आप कंफर्म कीजिएगा, मैं जो कह रहा हूँ उसे कंफर्म भी कीजिएगा कि ये आला कमान के पास पहुंची हुई थी। लोग यहाँ दिल्ली भी आए थे, कई नेता दिल्ली भी मिलने आए थे, उन्हें मिलने नहीं दिए गए, पूछा कि किस काम से आए हो, तो ये आ, मुझे मुख्यमंत्री जी के बारे में कुछ बताना है, तरुण गोगोई जी के रणनीति के बारे में। तो ठीक है फलां जी से बात कर लीजिए, मतलब उन्हें राहुल जी से मिलने तक नहीं दिया गया, वो नाराज होके गए और वहाँ पर विद्रोह किया उन लोगों ने। आप इस चीज़ को वेरीफाई देखिए, किसी चीज़ की आत्ममंथन की अब आवश्यकता है, आप उस मोड में आइए कि वाकई एक मुख्यमंत्री पंद्रह साल तरुण गोगोई के शुरू के बहुत अच्छे रहे, लेकिन जो मिड में जो, जो आए उसके बाद उनमें अहंकार जरूर आ गया था।
हाँ बिल्कुल
कल भी जब टीवी चैनल पे वो बोल रहे थे, बोल रहे मैं तो शेर की तरह लड़ा, मैं कभी, आप जनता ने आपको जो मैंडेट दिया है उससे सबक लीजिए कि क्यों आप हारे, उसके आत्ममंथन की जरूरत है।
बिल्कुल।
आप शेर और की तरह बाहर आगे भी लड़ते, ये लोकतंत्र है, यहाँ शेर बनने से नहीं होगा। आप समस्या समझिए कि असम में लोगों ने आपको क्यों बीजेपी को वोट दिया, किस वजह से दिया। सिर्फ ये हिंदू और मुस्लिम वाला मामला नहीं था, सिर्फ बांग्लादेश का मामला नहीं था, महंगाई, बेरोजगारी, वहाँ पर लो, लोगों की हालत बहुत ख़राब है आम जनता की। और इस समय देखिए, आप एक चीज़ गौर कीजिए, नारदा शारदा भ्रष्टाचार ये सब जो भी हुआ, आज भी तमिलनाडु में अम्मा कैंटीन नाम की जो चीज़ थी, दो रुपये एक रुपये में इडली, दो रुपये में आप खाना खा लीजिए।
पूरा हाँ पानी सस्ता मिल रहा है, दस रुपये का बोतल, मैं खुद खरीदने वाला हूँ उस पानी को, दस रुपये का बोतल, अम्मा बोतल वहाँ लेके भी आया दिल्ली दिखाने के लिए कि देखिए साहब क्या वहाँ पर इन्होंने काम किया है।
पानी बहुत सस्ता मिल रहा है। बिल्कुल।
उसी तरह से ममता बनर्जी ने भी दो रुपये किलो चावल दिया। तो आप पेट पर ध्यान गरीबों का नहीं दीजिएगा, आप हाथों को रोजगार नहीं दीजिएगा, तो भ्रष्टाचार का एजेंडा भी आप कहेंगे, आप अटैक कीजिएगा, तब भी जनता जनता तय करती है कि ये हमारा नेता हमारे लिए सोच रहा है कि नहीं सोच रहा है। यही उनका यूएसपी था अम्मा के जीतने का और दीदी के जीतने का और और आपके हारने का।
ये ये मुकेश वाजपेयी साहब, आपको भी आपको भी सबक लेना होगा कि सिर्फ़ कांग्रेस को कोसने से, भ्रष्टाचार को गाने से सत्ता में नहीं पहुँचाया, पहुँचा जाएगा। जो आपने वादे किए उनको पूरा करना पड़ेगा।
नहीं, बिल्कुल जनता, आप ये मैं बिल्कुल इस बात से सहमत हूँ कि अगर कोई कोई भी हो, किसी भी पार्टी की सरकार हो, अगर वो काम नहीं करेगी तो पाँच साल बाद उसको बाहर का रास्ता जनता दिखा देगी। बिना काम करे तो आप काम बिल्कुल बचने वाली। कांग्रेस की हालत क्यों हुई है ये? कांग्रेस की हालत इसीलिए हुई है कि इन्होंने काम कुछ करा नहीं, भ्रष्टाचार करा, अब ये किस मुँह से वोट मांगने जाएँगे? ये तो बिल्कुल सच्चाई है कि आज की डेट में, आज के टाइम में जनता और खासकर युवा वर्ग, अब वो नहीं चाहता, वो नहीं जानता कि कौन सी आप किस जाति को कैंडिडेट को खड़ा कर रहे हैं या उसको विकास चाहिए, उसको अपने लिए, अपने आगे का फ्यूचर के लिए नौकरी चाहिए, जॉब चाहिए, तो वो ये ढूंढता है कि ये कौन दे सकता है। आज वो फ्यूचर की, अपने फ्यूचर की चिंता करते हुए उस पार्टी के साथ जाने की तैयारी कर रहा है।
ठीक है, ठीक।
नहीं, लेकिन असम में मैं थोड़ा दस सेकंड और लूँगा। असम में आप ये गलतफहमी में मत रहिए कि आपके बड़े क्रांतिकारी कार्यक्रम की वजह से जनता ने वोट दिया, कोई विकल्प नहीं था बीजेपी के अलावा। अब देखिए वहां बदरुद्दीन अजमल, बदरुद्दीन अजमल की पार्टी इस्लाम के को एजेंडा बना के वहां पर उल्टे सीधे काम कर रही थी।
वहाँ पर कोई विकल्प नहीं था, मजबूरी में जनता ने नई पार्टी को मौका दिया। ठीक है,
अब एजीपी को ऑलरेडी वहां पर जनता ने आजमाया हुआ था प्रफुल्ल मोहंत के नेतृत्व को, वो एक खास पॉकेट तक सीमित थी। तो आपको, आपके पास सर्वा, सर्वानंद सोनोवाल को जैसे पॉपुलर नेता को वोट देने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा था जनता के अलावा।
नहीं था बिल्कुल।
पुष्परंजन जी, अब ये तो हम नहीं करेंगे कि अपना विकल्प भी हम वहीं पे पैदा करें। ये तो जनता जो वहां पे जन, जो जिसने चुनाव करा है जनता ने, उसने हमारे को कुछ समझा होगा, हमारे नीतियों को कुछ समझा होगा, इसीलिए वोट दिया। लेकिन अब ये तो नहीं करेंगे ना कि हम वहां पे विकल्प नहीं था इसलिए हम जीत गए तो हम अपना विकल्प पैदा करें दूसरे स्टेट में।
नहीं, आप उस एजेंडे को समझिए और आगे के लिए आपके लिए सबक है, मैं ये कह रहा हूं।
इसीलिए हाँ बिल्कुल जनता, मैं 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 वो आपकी बात से मैं सहमत हूं कि बिना काम करे
देखिए असम की खुशी, असम की खुशी से आप चार जगह पे आपकी शिकस्त हुई है, कम आया है, उस, उससे सबक लेने की आवश्यकता है।
नहीं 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 बिल्कुल नहीं, मैं आप मैं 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 वही कह रहा हूं, लेकिन आपने जो कहा ना विकल्प नहीं था इसलिए आप जीते।
नहीं, परसों जिस तरह से आपके पार्टी हेडक्वार्टर में जिस अहंकार और जिस तरह से मदमस्त हाथी की तरह चलते हुए जो नेता और ऊपर से फूल की बारिश हो रही थी, नहीं नहीं, ये उत्साह नहीं, उसमें एक, एक चाल पर ध्यान दीजिए, चाल पर एकदम एक जैसे आत्ममुग्ध चाल जो थी आप लोगों की, नहीं, बिल्कुल आप
देखिए नहीं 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 नहीं, आप आप थोड़ा सा शब्दों, आप शब्दों को आप गलत करें। ये उत्साह था, एक खुशी थी, इतने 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 टाइम बाद एक खुशी मिली थी, उसको जाहिर करा था, कहीं कोई इसमें बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। आप, आपने दो बातें करी, एक बात से मैं पूरी तरह आपसे सहमत हूं कि बिल्कुल अगर काम
ठीक है ठीक है ठीक है, पुष्परंजन जी
सहमत भी हुई हमारी बातों से।
नहीं नहीं काम काम करने के काम करने के
जी पुष्परंजन जी।
मेरी बातों से असहमत भी हूँ आप।
अलावा और कोई हाँ एक बात से असहमत हूँ कि वहां पे विकल्प नहीं था इसलिए भारतीय जनता पार्टी को वोट मिला।
नहीं, लेकिन खुशी भी इतना
भारतीय जनता पार्टी को उनकी नीतियों और वहां की जनता ने इसलिए वोट दिया कि उनको आशा की किरण नजर आई। जहां तक आपने बताया कि ये जो उत्सव मनाया गया, आप देखें बंगाल में क्या हुआ, वहां पे तो सीपीएम के कार्यालयों में बम फोड़ दिए, कुछ कार्यकर्ता उनके मारे गए। हमारे हमने तो सिंपल अपना पार्टी कार्यालय में एक जस्ट
ठीक है ठीक है। मुकेश वाजपेयी साहब, मुकेश वाजपेयी साहब, बिहार और दिल्ली में जनता ने गौर नहीं किया आपके ऊपर, इस बात को भी आप मानने के लिए तैयार मुझे लगता है नहीं कि नहीं होंगे आप, जो सही नहीं मानेंगे, क्योंकि उनके पास दूसरा विकल्प था बिहार में भी और दिल्ली के अंदर, तो उन्होंने दूसरे विकल्प को अपना लिया, आपको भी उन्होंने नजरअंदाज कर दिया।
हाँ। नहीं उस नहीं नहीं देखिए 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 हाँ आप बहुत अच्छा बहुत देखिए बहुत अच्छा बहुत अच्छा सवाल करा।
खैर पुष्परंजन साहब, पुष्परंजन साहब, आपसे समझना चाहूंगा, जिस तरह से पांच राज्यों के चुनाव आए, चुनावों के नतीजे आए, क्या यह कहा जाए कि बीजेपी को रोकने के लिए अब एक नया थर्ड फ्रंट सामने आएगा? पहला सवाल। दूसरा सवाल इसी में मैं आपसे जवाब चाहूंगा कि जिस तरह से बंगाल में ममता बनर्जी, तमिलनाडु में अम्मा जयललिता सामने आई हैं, तो अगले साल चूंकि राष्ट्रपति का भी चुनाव होना है, तो क्या वहां पर यह भी एक बड़ा सपोर्ट रहेगा बीजेपी को कि अब अपने अपना जो उम्मीदवार होगा वो राष्ट्रपति बनाया जाएगा?
बिल्कुल, देखिए इसमें क्या है, एक चीज़ ध्यान देने की जरूरत है। अभी भी कांग्रेस को सात राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश जो पुडुचेरी है उसमें कांग्रेस का स्टेक है। हालांकि ये अगले साल जब राष्ट्रपति प्रत्याशी जो भी बीजेपी के तरफ से होंगे उसमें कांग्रेस का उस तरह का स्टेक नहीं हुआ जैसे राज्यसभा में इस समय जीएसटी को लेके है।
जी। हम्म।
परिस्थितियां बदल चुकी होंगी, लेकिन कांग्रेस का एक फायदा ये है कि पुडुचेरी में चूंकि केंद्र शासित प्रदेश में बाकी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश दो, दिल्ली और पुडुचेरी, ये दो का स्टेक इलेक्टोरल कॉलेज में है जो राष्ट्रपति चुनाव अगले साल होने वाला है।
हम्म हम्म हम्म।
तो उसमें कांग्रेस का अपना रोल तो रहेगा, लेकिन डिसीजन मेकिंग रोल की तरह नहीं रहेगा।
हाँ।
अभी देखिए बीजेपी का अपना एजेंडा जहां तक है कांग्रेस मुक्त भारत का, कांग्रेस एक विचारधारा है, किसी को मुक्त और जड़ से मुक्त और एकदम उसकी बुनियाद खत्म आप नहीं कर सकते हैं, विचारधारा को नहीं कर सकते। नेता खत्म हो सकता है, नेता हट सकते हैं, नेता के बदले दूसरा विचारधारा नहीं खत्म हो सकती है।
उसकी विचारधारा खत्म नहीं हो सकती, बिल्कुल।
अब आपकी लड़ाई जो है कांग्रेस से नहीं, रीजनल पार्टी से जो क्षेत्र क्षत्रप हैं उनसे लड़ाई होगी। ममता बनर्जी अब, अब सात रेस कोर्स की तरफ देख रही हैं, उस तरह के नेता, चूंकि ममता बनर्जी का कैनवास बड़ा है, जयललिता से तुलना करें ममता बनर्जी का, जयललिता संवाद नहीं कर पाती हैं, उनका एक द्रविड़ राजनीति का पॉकेट है, वहीं तक घूम फिर के रहती हैं।
हम्म। बड़ा है बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल।
और साउथ में भी उनका तालमेल जो दूसरे रीजनल पार्टियां हैं या दूसरे जो आंध्र के हैं या और एक पुडुचेरी को छोड़ के केरल में भी उस तरह से इंटरेक्शन नहीं है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ।
लेकिन ममता बनर्जी में खूबी क्या है कि वो नॉर्थ से लेके वेस्ट इंडिया तक या नॉर्थ ईस्ट तक उनके जितने भी रीजनल
इसका जवाब नहीं है।
हाँ।
मुख्यमंत्री हैं उनसे इंटरेक्शन है, तो ये ये संवाद है उनके पास।
उनसे इंटरेक्शन है, ठीक है, ठीक है, यहां पर हाँ।
और ममता बनर्जी एक बड़ी चुनौती के रूप में आ सकती हैं मोदी जी के लिए, इस पर ध्यान दीजिएगा।
ठीक है, चुनौती सामने आ सकती है और वो एक थर्ड फ्रंट देखने को मिल सकता है, ये भी हो सकता है कि एक नया थर्ड
जी जी
नहीं नहीं मैं इसमें थोड़ा सा ऐड कर दूँ,
फ्रंट सामने मुकेश वाजपेयी साहब,
इसलिए कांग्रेस नेपथ्य में हो जाएगी कुछ दिन के
मैं थोड़ा सा ऐड कर दूँ,
ठीक है, मुकेश
बाद, देखिएगा।
मैं मैं थोड़ा सा ऐड कर दूँ इसमें।
वाजपेयी साहब, मुकेश वाजपेयी साहब देखिए, बिल्कुल आप ऐड कर लीजिएगा। मेरा सवाल है, लीजिएगा, वक्त की बहुत कमी है। आपसे सवाल मेरा यह है, जिस तरह से नतीजे सामने आए हैं, बीजेपी कांग्रेस को तो मात देने में कामयाब हो जा रही है, लेकिन क्षेत्रीय पार्टियों को मात नहीं दे पा रही है। अगले साल की अगर मैं बात करूं, सबसे बड़े राज्य में चुनाव होने हैं वो है उत्तर प्रदेश। वहां पर बहुत ज्यादा विधानसभा सीट है, लोकसभा सीट भी है, राज्यसभा सीट भी है। तो किस तरह से, चूंकि वहां पर बड़ी चुनौती है, समाजवादी पार्टी भी है, बहुजन समाज पार्टी भी, दोनों क्षेत्रीय पार्टियां हैं और क्षेत्रीय पार्टियों को नहीं पछाड़ पा रही है बीजेपी, तो वहां पर किस तरह की आपकी रणनीति होगी, बहुत कम शब्दों में?
देखिए, बिल्कुल बिल्कुल, जहाँ जहाँ तक उत्तर प्रदेश का सवाल है, बहुत महत्वपूर्ण प्रदेश है और उत्तर प्रदेश के लिए हमारी रणनीति तैयार है। हम वहाँ पे चुनाव में जाएंगे और अपनी पार्टी की सरकार वहाँ पे बन, हमारे सरकार बनेगी। लेकिन जो पुष्परंजन जी ने अभी ममता जी की जो खूबियां बताई, मैं आपको एक बता दूं कि जब वैक्यूम होता है ना तभी इस तरह के सवाल इकट्ठे होते हैं। और एक ममता जी नहीं, यहाँ तो नीतीश कुमार जी, ममता बनर्जी जी, केजरीवाल जी, मुलायम सिंह जी, लालू प्रसाद यादव जी, शरद पवार जी, सब उस वैक्यूम को भरने के लिए कतार में खड़े हुए हैं। तो इन सबसे ये आपस में ही लड़ लड़ के खत्म हो जाएंगे। हमें इनसे किसी से लड़ने की जरूरत नहीं, ना डरने की जरूरत है, क्योंकि हर एक के अंदर अपने को प्राइम मिनिस्टर बनने की ताकत का एहसास होने लगा है जब से कांग्रेस की नाव डूबना शुरू हुई है। तो हमें इनसे कोई डरने की जरूरत नहीं है।
ठीक ठीक है, अनुज अत्रे साहब, आपसे लास्ट में एक कमेंट चाहूंगा। यूपी में चुनाव आ रहे हैं, यहां जो हुआ उसके बारे में तो आप चिंतन कर ही रहे होंगे और आगे भी करेंगे, तो क्या कहा जाए आने वाले जो राज्यों में चुनाव है, खासतौर से उत्तर प्रदेश, वहां पर कांग्रेस पार्टी अब प्रशांत किशोर के ही सहारे बैठी हुई है, उन्हीं की रणनीति को इंतजार कर रही है या फिर खुद भी आगे के लिए कुछ रणनीति तैयार करेगी?
पहले तो मैं मुकेश वाजपेयी जी की बात का जवाब दे दूं कि ये इनको चाहिए अपनी पार्टी को भी ये सलाह दे, केवल कांग्रेस को कोसने से काम नहीं चलेगा। जनता ने जो इनको मैंडेट दिया है केंद्र में और राज्यों में काम करने के लिए दिए, वो काम करे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, वो आप बता चुके हैं।
दूस, दूसरी बात दूसरी बात कांग्रेस, पुष्परंजन जी ने अभी इस बात का बहुत अच्छा जवाब दिया।
मेरा जो सवाल है उसका जरा जवाब दीजिएगा कि वक्त। हाँ
कांग्रेस एक बहुत बड़ी विचारधारा है, कांग्रेस एक बहुत बड़ा एक जमीन से जुड़ी हुई पार्टी है, देश की आजादी से लेकर के और आज तक कांग्रेस का इतिहास रहा है और आज भी है।
सर, मैं इतिहास जान चुका हूं, जो सवाल मैं आपसे कर रहा हूं उसका आप जवाब सिर्फ।
तो किसी एक पार्टी के दम पर कांग्रेस कभी नहीं चली, ना कभी चलेगी। कांग्रेस का अपना अपना संगठन है, ठीक है। कोई पार्टी, अब प्रशांत किशोर जी आए हैं, उनकी सलाहकार के रूप में आए हैं, सलाह उनकी महत्वपूर्ण है, उनकी सलाह से काम किया जाएगा। पर कोई एक वो हमारी पार्टी का ऐसा कोई फेस नहीं है कि उनके चेहरे पर चुनाव जीता जाएगा। रणनीति के तहत टीम बनाई जाती है, हर हर चुनाव की अलग अपनी रणनीति होती है, हर चुनाव के अपने अलग समीकरण होते हैं। उत्तर प्रदेश के अपने अलग समीकरण है, ये चुनाव अपना अलग तरीके से लड़ा जाएगा, तो उसमें उनकी सलाह ली जा रही है, उनकी सहयोग लिया जा रहा है और उसमें चुनाव पार्टी लड़ेगी, पार्टी के चेहरे पर लड़ा जाएगा।
बिल्कुल ठीक है, ठीक है, चलिए चलिए ठीक है, काम ठीक है, पार्टी चुनाव लड़ेगी और जो नतीजे आएंगे वो भी सामने आ जाएंगे, सब लोग उसको देखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का इस चर्चा में जुड़ने के लिए। तो मोटा मोटी रूप में अगर बात करें हम, पांच राज्यों के चुनाव खत्म हो चुके हैं, नतीजे उनके आगे हैं, लेकिन वाकई देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले वक्त में क्या कुछ निकल के सामने आता है, क्योंकि जिस तरह की राजनीति यहां पर देखने को मिली है वो कभी-कभी देखने को मिलती है, क्योंकि जिस तरह से बीजेपी का कद बढ़ा है बिहार में और दिल्ली में पहले हार हो चुकी है। देखते हैं 2019 में क्या कुछ निकल के सामने आता है। क्या बीजेपी और नरेंद्र मोदी जिस एजेंडे के साथ आगे बढ़ रहे हैं वो कामयाब होता है, या फिर एक बार फिर से कांग्रेस पलटी मारती है? राजनीति है, कुछ भी हो सकता है। छोड़, चलिए बहरहाल इतना ही, नमस्कार।